वैसे दोस्तों बोट बहुत ज़्यादा पॉपुलर है india के अंदर में अपनी बजट फ्रेंडली गैजेट्स की वजह से, चाहे वो स्मार्ट वॉचेस हों या फिर उनके ईयरबड्स हो, नेक बैंड हो, इस वजह से बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। और आपको पता है कि बोट जो है बहुत ही ज़्यादा अपनी स्मार्ट वॉचेस को लॉन्च कर रहा है बैक टू बैक। अब ऐसे में बोट की एक नई स्मार्ट वॉच india में लॉन्च होने वाली है, boat watch Zenit. अब ये जो Zenit वाली है आपको स्मार्ट वॉच देखने को मिल जाएगी। एक तो ये बजट सेगमेंट के अंदर में होने वाली है और फीचर्स वाइज काफ़ी बढ़िया फीचर्स आपको इस वाले स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप भी कोई बजट सेगमेंट के अंदर में अच्छी स्मार्ट वॉच बाय करने का सोच रहे हैं तो आप boat watch Zenit का वेट india में कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इस वाले स्मार्ट वॉच की कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताने वाला हूं, इसकी क्या प्राइस वगैरह होगी, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है boat watch Zenit के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे हम boat watch Zenit के डिज़ाइन और बिल्ड को लेके। तो भाई यहाँ पर आपको इसका सर्कुलर फ्रेम देखने को मिल जाता है, जो शायद से दोस्तों मेटल का बना हुआ होगा, क्योंकि अभी तक लॉन्च नहीं हुई तो सब कुछ ज़्यादा क्लियर नहीं है। और इसमें राइट हैंड साइड में तो आपको क्राउन देखने को मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आप जो है मेनू वगैरह एक्सेस कर सकते हो या फिर बैक वगैरह जा सकते हो। और इसके जो स्ट्रैप्स हैं वो सिलिकॉन के होने वाले हैं। ये 3 से 4 अलग अलग कलर्स में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर थर्ड पार्टी स्ट्रैप भी आप इसमें लगा सकते हो। तो ओवरऑल डिज़ाइन और build quality wise boat watch Zenit काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम आपको फील होने वाली है और बिल्ड भी इसकी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाती है। अब इसके बाद में दोस्तों बात करेंगे हम boat watch Zenit के डिस्प्ले के बारे में। तो इस वाले स्मार्ट वॉच में 1.3 इंच की आपको सर्कुलर IPS LCD panel वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और इसमें 100 से भी ज़्यादा आपको वॉच फेसेस देखने को मिल जाते हैं। क्लाउड बेस्ड, आप खुद के कुछ अपनी वॉच फेसेस को कस्टमाइज वगैरह भी कर सकते हो। तो डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाती है, टच स्क्रीन के साथ में आपको देखने को मिलेगी। ब्राइट डिस्प्ले भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो ओवरऑल कोई दिक्कत इसमें डिस्प्ले वाइज भी होने वाली नहीं है। एक आपको 1.3 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है, तो कुछ अगर आपको नोटिफिकेशन आता है तो काफ़ी आराम से आप उसको पढ़ भी सकते हो। तो डिस्प्ले वाइज भी काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले आपको boat watch Zenit में देखने को मिल जाती है। इसके बाद में अगर फिटनेस फीचर्स की बात करें, क्योंकि स्मार्ट वॉच लोग बाय करते हैं कि उनका जो है सारा काम भी हो जाए और उनकी फिटनेस डेटा भी उनको पता चल जाए, तो boat watch Zenit में आपको हर तरह का फिटनेस फीचर देखने को मिल जाता है। चाहे उसमें SpO2 की बात कर लो आप, चाहे उसमें हार्ट रेट मॉनिटरिंग हो, इसमें आपको जो है स्लीप ट्रैकिंग मिल जाती है, calorie burn, step count, sedentary reminder, इस तरह के आपको बहुत सारे फिटनेस फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और एक्यूरेसी भी आपको काफ़ी बढ़िया इसमें देखने को मिल जाती है। तो फिटनेस फीचर्स वाइज भी इस वाले स्मार्ट वॉच में आपको किसी भी तरह की कमी देखने को नहीं मिलती है। इसके बाद में काफ़ी ज़्यादा लोग जो है वर्कआउट्स पे भी ध्यान रखते हैं जब भी कोई स्मार्ट वॉच बाय करते हैं। तो boat watch Zenit में आप लोग जो बहुत ज़्यादा वर्कआउट करते हैं उनके लिए एक थोड़ी सी कमी वाली यहाँ पर बात आपको देखने को मिल जाएगी, क्योंकि इसमें बिल्ट इन आपको 7 जो है वर्कआउट्स मोड ही देखने को मिलते हैं। तो बहुत ज़्यादा वर्कआउट्स मोड इसमें नहीं है। उसका कारण ये है दोस्तों कि बजट सेगमेंट के अंदर में सब कुछ बोट यहाँ पर दे रहा है, तो कहीं ना कहीं फीचर्स में थोड़ी बहुत कटौती करेगा। लेकिन जो हमारे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं ऑलमोस्ट वो सारे वर्कआउट्स मोड आपको boat watch Zenit में देखने को मिल जाएंगे और एक्यूरेसी भी काफ़ी बढ़िया आपको इसमें देखने को मिल जाती है। इसमें बिल्ट इन GPS नहीं है, तो जब भी आप कोई एक्टिविटी आउटडोर करोगे तो आपके फ़ोन का ही GPS वो ट्रैक करके आपको पूरी डिटेलिंग मैप के अंदर में देखने को मिल जाएगी। वैसे दोस्तों पहली बार मैं देख रहा हूँ कि किसी स्मार्ट वॉच में बिल्ट इन आपको गेम भी देखने को मिलता है। इस वाले स्मार्ट वॉच में आपको बिल्ट इन एक गेम देखने को मिलता है जिसका नाम है यंग बर्ड के नाम से एक गेम आएगा। तो मुझे नहीं पता कि 1.3 इंचेस में आप क्या ही गेम खेलोगे, लेकिन इसमें फीचर्स वाइज एक गेम भी आपको देखने को मिल जाता है, थोड़ा बहुत आप इससे टाइम पास कर सकते हो। वैसे दोस्तों boat watch zenit में आपको एक थिएटर मोड भी देखने को मिलता है। अगर आप थिएटर मोड इनेबल कर देते हो तो एक तो स्मार्ट वॉच की ब्राइटनेस सबसे लो हो जाती है और दूसरी बात अगर कोई नोटिफिकेशन आता है तो पूरा म्यूट हो जाता है, मतलब साइलेंट हो जाता है। तो अगर आप कोई मूवीज़ वगैरह देख रहे हो तो उस केस में आप बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होने वाले हो अगर आप थिएटर मोड को इनेबल कर लेते हो। तो ये भी फीचर इसमें आपको देखने को मिल जाता है। तो ये भी मेरा मतलब एक हिसाब से अच्छा फीचर ही लगा कि अगर आप बहुत ज़्यादा बिजी हो तो थिएटर मोड को इनेबल करो, सारे नोटिफिकेशन डिसेबल हो जाएंगे और ब्राइटनेस भी स्मार्ट वॉच की कम हो जाएगी। अगर दोस्तों बैटरी की बात करें तो boat watch zenit में आपको जो है 7 डेज का बैटरी बैकअप मिलेगा। कंपनी ऐसा क्लेम करती है एक बार फुल चार्ज पे, तो एटलीस्ट आपको 4 to 5 days का बैटरी बैकअप इसमें आराम से देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अगर आप हैवी यूज़ करोगे तो 4 to 5 days का ही बैटरी बैकअप आपको इस वाले स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाएगा। वैसे दोस्तों जब भी हम स्मार्ट वॉचेस को बाय करते हैं तो वाटर रेटिंग का भी ध्यान रखते हैं। तो boat watch zenit में IP67 की आपको रेटिंग देखने को मिल जाती है, जो वाटर और डस्ट रेसिस्टेंट होने वाली। इसमें थोड़ा बहुत पानी और डस्ट जाने पर यह खराब नहीं होगी, लेकिन अगर आप इसको पहन के पूरा स्विमिंग वगैरह करते हो या फिर ये पानी में काफ़ी देर डूबी रहती है तो उस केस में ये स्मार्ट वॉच खराब भी हो सकती है। और दोस्तों जब भी स्मार्ट वॉच को हम बाय करते हैं तो नोटिफिकेशन का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखते हैं। तो भाई boat watch zenit में आपको सभी तरह के नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाते हैं, चाहे कॉल हो, मैसेज हो, ईमेल वगैरह हो, जितने भी सोशल मीडिया ऐप्स आपके फ़ोन में इंस्टॉल्ड है ऑलमोस्ट सबका नोटिफिकेशन आपको boat watch zenit में देखने को मिल जाता है। इस वाले स्मार्ट वॉच की मदद से आप म्यूजिक भी कंट्रोल कर सकते हो और दोस्तों अपने आप जो है कैमरा शटर की तरह भी इस वाले स्मार्ट वॉच का यूज़ आप कर सकते हो। तो ये सारे फीचर्स भी आपको इस वाले स्मार्ट वॉच में बिल्ट इन देखने को मिल जाते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों कुछ इन्हीं फीचर्स के साथ में boat watch zenit india में बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाली है। हफ्ते से 10 दिन के अंदर में दोस्तों ये वाली स्मार्ट वॉच india में लॉन्च हो जाएगी। प्राइसिंग की अगर बात करें तो मेरा पर्सनल जो ओपिनियन है दोस्तों, ये अंडर 3000 रुपीज़ के आसपास लॉन्च हो सकती है। शायद से 2500 रुपये में आपको फर्स्ट सेल वगैरह में boat watch zenit देखने को मिल जाए। फिलहाल ये अमेजोन पर सेल होगी, तो जैसे ये लॉन्च हो जाती है मैं आपको अपने कम्युनिटी टैब में पोस्ट कर दूंगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जाके बाय कर सकते हो। तो जैसे 2500 से 3000 रुपये के अगर आप प्राइसिंग देखते हो तो उसके हिसाब से काफ़ी बढ़िया फीचर्स आपको boat watch zenit में देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों आप लोगों का क्या ओपिनियन है इस वाले स्मार्ट वॉच को लेके, ये आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करिए। चैनल पे अगर आप पहली बार हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करो कुछ इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए। बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।